आचार्य श्री विद्यासागर महाराज के चातुर्मास स्थली रेवती रेंज में 50 से ज्यादा कोरोना पॉजिटिव आने के बाद प्रशासन ने पूरे परिसर को फिटकरी के पानी से सेनिटाइज कर दिया है। आचार्य और 12 अन्य मुनिराज ने स्वयं को अलग-अलग कमरों में आइसोलेट कर लिया है। जहां पर मुनिराज निवासरत है, वहां पर अन्य सेवकों को आने जाने पर पाबंदी है।
आचार्य विद्यासागर महाराज जी की चातुर्मास स्थली रेवती रेंज में 50 से ज्यादा कोरोना पॉजिटिव आने के बाद प्रशासन और ट्रस्ट ने सख्ती कर दी है। कोरोना की रिपोर्ट नेगेटिव आने वाली श्रावकों को ही स्थली में प्रवेश दिया जा रहा है। आचार्य श्री व साधु संत पूरी तरह से स्वस्थ हैं। सभी का सैंपल भी लिया है। वर्तमान में जो सात चैके लगे हैं, इसमें इतने ही परिवार के 25 से 30 लोग रह रहे हैं। ये वे लोग हैं जिनकी कोरोना रिपोर्ट नेगेटिव आई थी। 22 मार्च के बाद से यहाँ पर एक दिन भी कार्यक्रम का आयोजन नहीं किया गया, जिसमें कोरोना बीमारी फैली। उनमें से कुछ लोग दिल्ली और बाकी इंदौर के थे। हालांकि शुक्रवार तक जो लोग भी रेवती रेंज परिसर में आए, उन्हें थर्मल स्कैनिंग के करने के बाद ही प्रवेश दिया गया था। बाद में उनकी रिपोर्ट आने पर सभी की एंट्री को बंद कर दिया गया था। प्रशासन यहां पर शुक्रवार से पहले तक पहुंचने वाले श्रद्धालुओं के संबंध में जानकारी इकट्ठा कर रहा है। इसमें से जिन लोगों की तबीयत बिगड़ रही है, उन्हें तो अस्पताल में या फिर घर पे ही आइसोलेट कर रहे हैं। इस मामले में दयोजन ट्रस्ट की ओर से भी प्रशासन को जानकारी उपलब्ध करवाने की मदद की जा रही है।
ताज़ा खबरों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए।